हेलो फ्रेंट्स हमारी आज की कहानी है शातिर चोर एक बनिय के तीन बेटे थे एक बार जब बनिया बिमार पड़ा तो उसने तीनों लड़कों को बुला कर पूछा कि तुम क्या करना पसंद करोगे किस तरह की जिन्दगी विताओगे बड़े लड़के ने कहा कि वह दुकान से ही गुजारा कर लेगा छोटा बोला कोई अच्छा सा वैपार कर लूँगा लल्लू जो की सबसी छोटा था बोला मैं तो चोरी करूँगा एक बार कहीं तगड़ा हाथ बढ़ जाए तो वर्षों तक कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी उसकी बात सुनकर बनिये को बहुत दुक हुआ बोला बेटे चोरी करना आसान काम नहीं है पकड़े गए तो मार मार कर बुरता बना दिया चाता है उसके लिए अकल की बड़ी जरूरत है लड़का बुला इतनी अकल तो मुझ में है चाहे तो इम्तहां ले सकते हैं बनिये ने कहा तो तुम्हें दिल्ली जाकर बादशाह अकबर का घोड़ा चुराना होगा जिसे पिछले दिनों काबुल से मगाया गया है यदि एक हफते के अंदर तुम घोड़े को ले आए तो मुझे विश्वास हो जाएगा कि तुम्हारे में अकल की कमी नहीं है अच्छा कह कर लड़का उसी वक्त दिल्ली क्यों चल पड़ा दिल्ली पहुंच कर पाया कि शहर के चारों तरफ कड़ा पहरा है वह बाहर सडक पर रुख गया और सोचने लगा कि कैसे अंदर जाय जाय कुछ देर बाद उसने एक नाई को आते देखा पास आने पर पुछा भाई कहा जा रहे हो नाई ने बताया कि वह रोज हजामत करने शहर जाता है यही उसका धंदा है पूछा तुम कौन हो लड़का बोला कि मुझे जानी राम कहते हैं और मैं भी इस शहर में जाना चाहता हूं नाई ने बताया कि शहर के अंदर वही आदमी जा सकता है जो कुछ काम करता हो फाल्तु आदमी को शहर में नहीं गुशने दिया जाता सुनकर जानी राम सोचने लगा कि कैसे शहर में गुशा जाए नाई से वह बोला अच्छा भाई मैं वापिस ही लोट जाओंगा लेकिन मेरी हजामत तो बनाते जाओ नाई ने उसकी बात माल ली बोला बैट जाओ जानी राम बैट गया किन्तु पानी ना होने के गारण हजामत कैसे बनती तभी जानी राम ने दूर एक तालाब के और इशारा किया बोला वहाँ से कटोरी में पानी भरलाओ तभी हजामत बनेगी नाई ने अपनी पेटी वहीं रख दी और पानी लेने चला गया अब क्या था जानी राम ने पेटी को कंदे पर लटकाया और अपने को नाई बता कर तेजी से शेहर के अंदर घुस गया शेहर पहुँशकर वह एक भटियारी के पास रहने लगा धीरे धीरे उसने भटियारी को काबू में कर लिए अगर तू होश्यारी से मेरा काम करती रहेगी तो तुझे रोज एक अशर्फी दूँगा बुढिया राजी हो गई तो उसने बताया कि आज से मेरा नाम जानी चोर है किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि जानी चोर कहा रहता है अगले दिन उसने एक पर्चा लिखकर बुढिया को दिया कि उसे ले जाकर दर्बार में डाल दे पर्चे में लिखा था बाशा सलामत जानी चोर इस चहर में आ चुका है वह आपके काबूली घोडे को चुरा लेगा बुढिया ने वह पर्चा अपने तोते को दिया ओर तोता उसी वक्त पर्चे को दर्बार में डालाया पाशा ने पर्चा पढ़ा तो चकित रह गया जानी चोर की आहिमत सुसरे को घोडे की पूंच से ना बंद भा दिया तो कहना पाशा ने एलान कर दिया कि आज रात को जो हमारे घोड़े की रखवाली करेगा उसे 500 रुपे इनाम में दिये जाएंगे सुन कर एक लालची सुनार दरवार में पहुचा और घोड़े की रखवाली का काम ने लिया बुढिया से जानी चोर को जब मालुम हुआ कि सुनार ने घोड़े की रखवाली की जिम्मेदारी ली है तो उसने बुढिया से पूचा सुनार के घर में और कौन कौन है बुढिया ने बताया कि उसके माता पिता भाई बहन सभी हैं उसका एक लड़का जवान है और नौकरी करने पर देश गया है और कई वर्षों से घर नहीं लोटा जानी चोर खुश होकर बुढिया से बोला कि अब काम बन जाएगा तू लोहा, पीतल और गिलट के कुछ रुकड़े इकटे कर और एक पोटली बना ले बाहर से सुन्दर रेशमी कपड़ा लवेट देना बुढिया ने वैसा ही किया शाम के वक्त जानी चोर ने पोटली बगल में रखी और सुनार की घर जा पहुचा घर पर उस रात सुनार की की घर वाली और उसके लड़के की बहु थी जानी चोर ने दर्वाजा खट-कटाया और मा को पुकारा सुनार की घर वाली बुढिया हो चुकी थी आखों से साफ-साफ दिखता ना था आवा सुनते ही उठ बैटी बहु को भी जगा दिया अरी मेरा सुमेर आ गया बहु उठ देखतो इतने दिनों बाद सुमेर लोटा है बहु भी उठकर खड़ी हो गई मा ने बेटे को गले से लगाया बोली अब तो तेरी आवाज, रंग, रूप, सब कुछ बदल गया है मेरे लाल हमा, बारा वर्ष में तो तुम भी बदली-बदली सी लग रही हो पास ही बहु घूंगट काड़े खड़ी थी जानी चोर ने पिता के बारे में पूछा तो मालूम हुआ कि वे आज पहरे बर गए हैं शेर में जानी चोर आया है वह बादशा के गोड़े को चुराना चाहता है रात में बहु ने बढ़िया खाना बना कर उसे खिलाया मा अपने कमरे में सो गई वह भी बहु के साथ कोठे में जा पहुचा दे तक उन दोनों में बादचित होती रही अंत में बहु ने पूछा अपने माता पिता के लिए तुम बहुत सो रुपया कमा कर लाए होगे मेरे लिए भी कुछ लाए हो चानी चोर मुस्कुराया और पोटली को खनखनाता हुआ बोला यह देखो इस बार तुम्हारे लिए बहुत कुछ लाया हूँ उन चीजों से भी बढ़कर है जो तुम अपने माईके से लाई हो जरा लाना तो उन चीजों को इनके मुकाबले की हैं भी या नहीं बहु बहुत प्रसन हुई उसने अपने सारे जेवर लाकर रख दिये तभी उससे याद आया बोली अपना नौलखा हार्तों में लाई नहीं वह दूसरे कोठे पर रखा है ठैरो उसे भी लेकर आती हूँ कहकर वह दूसरे कोठे पर जा पहुची जानी चोर ने सोचा कि भगवान ने उसे अच्छा मौका दिया है इसे खोना नहीं चाहिए उसने संदूक्ची उठाई और चार दिवारी से कूद कर चमपत हो गया सारा जेवर लाकर उसने भटियारी को सौप दिया अगली दिन घर लोटने पर जब सुनार को इस बात का पता चला तो उसकी बोलती बंद हो गई कहां 500 रुपे का इनाम मिलने की खुशी थी और कहां हजारों की चपत पड़ गई उसने सोचा कि यह काम जानी चोर का ही है वह रोता तडपता बादशाह के दरबार में पहुँचा और अपनी कहानी सुनाई सुनकर बादशाह को आश्चर्य हुआ सोचने लगा चोर ही नहीं वह साथ साथ उस्ताद भी है किस तरह उससे अपने घोड़े की रक्षा की जाए दूसरे दिन दरबार में चिठ्ठी आगिरी इसमें भी घोड़े को चुराने की बाद लिखी थी चिठ्ठी बढ़कर बादशाह ने घोड़े पर कड़ी निगरानी रखने को कह दिया इनाम की राशी पांच सो से बढ़ा कर एक हजार कर दी इस बार घोड़े की रखवाली के लिए कोई तयार ना हुआ लोग सोचने लगे कि कहीं इनाम के चक्कर में घर का माल भी ना चला जाए किन्तु शेहर के कोतवाल से रहा ना गया वह मूचों पर ताव देता हुआ बुला अब उस बदमाश को मैं देखूंगा पकड़ कर बान ना दिया तो कहना जानी चोर ने भटियारी से फिर पता लगाया कि इस बार पहरे पर कोतवाल साब आये हैं उसने दुलहन जैसे कपड़े बहन लिये और एक थाली में धूब पती जला कर मंदी की और चल पड़ा रास्ते में कुछ दूरी पर घुड़ साल पड़ती थी जहां घोडे पर सवार हो कोतवाल साब पैरा दे रहे थे रात के समय एक सुन्दर स्त्री को अपने पास से गुजरते हुए जब कोतवाल ने देखा तो रोक कर पूछा इस आधी रात में किसकी पूजा करने राई हो औरत घूंगट निकाल कर बोली ठाकुर जी की पूजा करने आई हूँ कोतवाल बोला मैं भी तो ठाकुर हूँ औरत हसी के स्वार में बोली हटो जी क्यों मजाक करते हो कोतवाल बोला मजाक नहीं सच कहता हूँ तुम ठाकुर की पूजा करने चली हो जबकि ठाकुर स्वायम तुम्हारी पूजा करना चाहता है अच्छा तो चलो वहां मंदिर में चलकर पूजा करना ठाकुर खुशी से उचल पड़ा और अपने गोडे को साथ लेकर मन्दिर में चला गया उसने गोडे को बाहर बांद दिया हतकडी, बेडीयां और बंदूग लेकर ओरत के साथ मन्दिर के आंगन में जा धॉंका हतकडी, बेडीयों को देखकर स्त्री ने पूछा ठाकूर जी यह सब क्या है? कोतवाल ने बड़े प्रेम से उसे संजाया कि यह चोड डाकों के गहने हैं मैं इन्हें पहन कर देखूंगी यह कहकर स्त्री ने हतकडियां लेकर अपनी कलाईयों में डाल ली उसकी कलाईयों से हतकडियां निकालते हुए कोतवाल बोला यह तुम्हारे पहनने की चीज नहीं है तुम्हारी कोमल कलाईयां इससे बल खा जाएंगी स्त्री ने हट की नहीं जी मैं इन चीज़ों को पहन कर देखना चाहती हूँ कैसे पहने जाती हैं अच्छा तो रुक जाओ मैं तुम्हें दिखाता हूँ इन्हें कैसे पहना जाता है जैसे जैसे मैं बताता जाओ वैसे ही तुम मुझे पहनाते जाना कहकर उसने अपने हाथों में हतकड़ी और पैरों में बेड़ियां डलवा दी और फिर मुस्कुराता हुआ बोला देख लिया इस तरह पहना जाता है अब इन्हें खोल दो कोतवाल की बात सुनकर स्त्री जोर से हसी उसने अपनी नकली वेश बूशा को अलग किया और बंदूक उठा कर कोतवाल की चाती पर रगती पूचा करोगे बर्खुरदार जानी चोर की पूचा करना क्या असान काम समझा है जानी चोर का रूप देखते ही कोतवाल के होश उड़ गए किलगिडाता हुआ बोला भाई इस बार माफ कर दो आगे से कभी तुम्हारे आडे ना आओंगा किन्तु जानी चोर कब सुनने वाला था उसने कोतवाल को एक रस्ती से बान दिया उसके मुह में कपड़ा ठूस कर घोड़े पर बिठाया और बाचा के महल के आगे फैक दिया और चमपत हो गया सवेरा होते ही शहर में हलचल मच गई जानी चोर ने कोतवाल की वह दशा बनाई जो आज तक कभी न बनी थी लोग जानी चोर के नाम से थरथर कांपने लगे दरबारियों को लगा कि अब उसके हाथों से गोड़ा बचाना मुश्किल है दाम लगने पर वह गोड़े को अवश्य ही उड़ा लेगा दरबार में फिर पर्चा आगिरा जिसमें काबुली गोड़े को जल्दी ले भागने की बात लिखी हुई थी इस बार 5000 रुपे इनाम रखने पर भी कोई रखवाली के लिए तयार ना हुआ बादशा को बड़ी चिंता हुई कि किस तरह गोड़े की रक्षा की जाए और जानी चोर को जिन्दा पकड़ा जाए कोई उपाय ना सूचा तो बादशाह ने स्वयम निश्चे किया अपने हाथों से चोर को पकड़ेंगे सोच कर बादशाह उसी काबुली गोड़े पर बैठकर पहरा देने लगा जानी चोर ने पता लगा लिया कि इस बार स्वयम बादशाह पहरे पर है वह एक बुड़िया का रूप बनाकर मंदिर वाली सड़क पर जा बैठा और चक्की आगे रखकर अनाच पीसने लगा सड़क के किनारे बुड़िया को नाच पीसते देख बादशाह ने पूछा इस वक्त किसके लिए नाच पीस रहे हो बुड़िया बोली क्या करू सरकार बुड़ापा बहुत बुरा है और उससे भी बुरी चीज है गरीबी दिन में महले के बच्चे पगली कहकर चुढाते हैं इसलिए रात में यहां आकर काम करती हूँ अभी अभी एक सिपाही आया था पीसने के लिए गेहूं दे गया है अभी आकर ले जाएगा सुनकर बादशाह गोडे से उतर पड़ा पूछा क्या नम था उस सिपाही का बुड़िया ने माथे से पसीना पोचा बोली नाम तो सरकार वै जानी जानी कुछ बता रहा था बादशाह को विश्वास हो गया कि वही जानी चोर है उसने बुड़िया से पूछा वै कितनी देर में लोट कर आएगा आता ही होगा सरकार बादशाह ने सोचा चोर को पकड़ने का इस से अच्छा मौकर नहीं मिलेगा वै बुड़िया से बोला तू मेरे कपड़े पहन ल भी उसके हवाले कर दिया स्वयम उसने बुड़िया के फटे पुराने कपड़े पहन लिया और सड़क के किनारे बैठ कर चक्की घुमाने लगा हाथ में घोड़ा आते ही जानी चोर फूला ना समाया वह तुरंत घोड़े पर चड़ा और एड लगाते हुए बोला बादश जानी चोर बादशा की पोशाक में घर पहुचा तो बनी को विश्वास हो गया बोला शाबाज बेटा अब तू जरूर चोरी कर सकता है किन्तु याद रख गरीब को कभी परिशान ना करना इमानदारी और मेहनस से कमाये गए धन पर ढाका नहीं डालना और गरीबों की सहा प्रेता करने में पीछे ना हटना अब जाकर बादशा का घोड़ा वापिस करा सुनकर जानी चोर घोड़ा वापिस करने निकल बड़ा तो फ्रेंड्स कैसी लगिए कहानी कॉमेंट करके ज़रू बताईगा थाइंक्यू